दोस्तों हाला कि देखे जाए तो कोर्स तो कई है जिन कोर्सिस को आप कर सकते हो बारवी कम्पलीट करने के बाद उन्हीं में से एक कोर्स आता है जिसको हम बोलते है बैचलर ओफ फार्मेसी दोस्तों कई सारे कोर्सिस अगर हम बात करें MBBS की BDS की BAMS BUMS BHMS की बात करें BBT कोर्स की बात करें BNYS की बहुत सारे ऐसे कोर्सिस हैं जो कोर्सिस पढ़ने के बाद में आप डॉक्टर बन जाते हैं या फिर आगे Medical की सीवी लाइन में निकल जाते है ये ऐसा ही एक कोर्स आता किसी भी college में, किसी भी government university में या किसी भी private university में उन सब questions का आज मैं जवाब दूँँगा अपने इस वीडियो में ज़्यादा कुछ जानने के लिए दोस्तों बने रही है हमारे इस वीडियो में साथ दोस्तों हला कि हमने कई colleges को explore किया, review किया उनका, काफी universities में हमने visit किया, आपके सवालों को लेकर हम वे universities और colleges पूछा उन universities से, ऐसा ही एक सवाल हमारे पास लगातार जो पूछा जाता है कि sir, bachelor of pharmacy की fees कितनी होती है, मतलब कि अगर मुझे private colleges में अगर आपका किसी भी government college या किसी भी government university में नंबर आ जाता है एक तो reputation बहुत अच्छी होती है, आपको मानिता पर सवाल कोई जवाब होगा नहीं, मतलब कि सवाल नहीं होगा आपके दिल में किसी भी तदा का और साथ में ही मानिता को लेकर मतलब कि PCI, Pharma Council of India का approval है के नहीं उस government university या government college को आपके दिल में इस तरह के सवाल होते रहीं है तो बैतर है कि आप government college या government university का ही चैन करें, आप जाएंगे बहुत सस्ते में आप आसानी से परियर में admission ले लेंगे, 10-20,000 में आपका admission आसानी से हो जाएगा बड़ सवाल यहाँ पर आता है private candidates जो private किसी भी college या किसी भी university से करना चाते है, bachelor of pharmacy अच्छी percentage 12 में नहीं है, साथ में ही उनके पास वो resources नहीं है या फिर उनके पास ऐसा कोई भी plus point नहीं है, जिसकी वजह से उनको scholarship मिल जाए, चातरविर्ती मिल जाए, या किसी भी तरह से discount मिल जाए, तो आप जाएंगे private colleges के पास colleges में आप admission लिने जाते हैं भी pharmacy के लिए, तो आपकी जो fees हो सकती है, वो fees होगी 50,000 रुपी से लेकर 75,000 तक पर year की fees आपका bachelor of pharmacy के लिए हो सकती है चार साल का course है, अगर 50,000 रुपी का खर्चा आपका इसमें आ सकता है, होस्टल और मैस अगर आप रहेंगे किसी भी college में जाकर, जो होस्टल्स होंगे उसके या फिर जो खाना पीना होगा, उसका आपको extra pay करना पर सकता है अब बात करते हैं private universities की, मुद्दा यही है, क्योंकि जातर इस्टूडेंस private universities में admission लेना चाते हैं, होस्टल्स की वज़ा से, education की वज़े से, exposure की वज़ा से, या कुछ भी practical जो knowledge होती है, उसकी वज़ा से काफी students हमें call करते हैं, कि sir private university में admission लेना चाता हूँ है, या चाती बैचलर फार्मेसी के लिए फीस कितनी है, तो अगर आप private university में जाते हैं, तो वहां की फीस आप मान के चलना minimum 70,000 पे से लेकर 7,000,000 तक फीस हो सकती है, मतलब कि 70,000,000 से लेकर लगबग 1,25,000 तक per year की फीस होगी without hostel, without mess, इतना तो होना ही चाहिए per year आपका budget अगर आप किसी बैचलर फार्मेसी करना चाहते हैं, तो जो फीस के बारे में आप तो मैंने बताया है, जो होस्टल के बारे में अगर हम बात करें, तो होस्टल और mess को मिलाकर per year का आराम से आपका खर्चा कम से कम 40,000 रुपे तो खर्चा आएगा ही, रहना, खाना, पीना, सब कुछ मिलाकर इतना बजट होना चाहिए, तो ही आप किसी भी प्राइवेट युनिवस्टी से बैचलर ऑफ फार्मेसी करने की सोचें, अदरवाइस आप किसी भी गौवर्मेंट कॉलिज ये युनिवस्टी में जाएं या फिर सिफ कॉलिज में जाएं, जो प्राइवेट छोटे दोस्तों आपके दिल में कोई भी किसी तरह का सवाल है या फिर आप चाहते हैं कोई भी assistance, admission को लेकर तो आप हमें comment box में ज़रू बताएं ताकि हम उसका reply कर सकें या फिर आप हमें whatsapp करें, instagram, facebook कमेंट करें ताकि हम आपको reply करें और आपके हर तरह के doubts को clear करने में मदद कर सकें दोस्तों अच्छा लगा हूँ आज का वीडियो हमारे चैनल सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना बूले, साथ में लगा बेल आकिन जरूर दबा दे ताकि इसी तरह की जो हम education related वीडियो आपके लिए लेकर आते हैं वो आप तक बोच सकें सबसे पहले, बहुत बहुत शुक बने वाद हमारे वीडियो के साथ बने रहने के लिए